रात के नौ बजे हैं और आज सोमवार का दिन, हफ्ते की शुरुआत तक के अपने परिवार के लोगों का स्वागत। और आप सभी को पता ही है, आप लोगों की वजह से दो लाख पार कर चुका है Crime Tak देखते ही देखते। और बड़ा कभी कभी सोचता हूँ, अजीब सा लगता है कि जिस तेज़ी से Crime Tak का परिवार बढ़ रहा है, ये सिर्फ आप लोगों का प्यार, आपकी मोहब्बत है। और हम लोगों की ज़िम्मेदारी भी फिर बढ़ जाती है। जब परिवार बड़ा होता है तो फिर ज़िम्मेदारी इसलिए बढ़ती है कि आप लोगों की जो उम्मीदें हैं, आपकी जो फरमाइशें हैं, उसका ख्याल रखा जाए, उसे पूरा किया जाए। तो कोशिश हम लोगों की, मेरी पूरी टीम की यही होगी कि हमेशा जो सही चीज़ है, जो सच है, वो आपके सामने रखूँ। कभी कभी हम सब इंसान हैं, गलतियाँ भी हो जाती है, तो उसको आप माफ़ कर दिया कीजिए या फिर हमें बता दिया कीजिए, टोक दिया कीजिए। बहुत सारे लोग जैसे बताते हैं मेल करके, तो उससे हमेशा सुधार की गुंजाइश बनी रहती है। और हमेशा इंसान को कुछ ना कुछ सीखते रहना चाहिए और गलतियों से भी आदमी सीखता है। तो ऐसा नहीं है कि हम लोगों से गलतियाँ नहीं होंगी या नहीं होती हैं, होती रहती हैं, हाँ, लेकिन उसको दूर कर लिया जाए, उससे सीखा जाए, यही बड़ी चीज़ होती है। आज अजीब हादसा हुआ, आप लोगों ने तमाम न्यूज़ चैनल में देखा होगा। इंडोनेशिया में एक PLANECRASH कर गया जिसमें करीब 200 से <clears throat> 200 नहीं, करीब एक सौ इक्यासी लोग थे क्रू मेंबर्स के अलावा। और उसमें जो पायलट थे वो दिल्ली के, इंडिया के, और उस पायलट ने जहाँ से पढ़ाई की थी एल्कॉन स्कूल, ये मयूर विहार में है, फेज़ वन में, और इत्तेफाक से मेरे घर से बहुत करीब है, तो उस स्कूल को भी जानता हूँ और इसलिए और ज़्यादा अफसोस हुआ। और वहीं से 2005 में स्कूलिंग करके वो पायलट निकले थे और जो क्रैश किया है उसमें अभी तक की खबर ये कि एक सौ इक्यासी लोग जो हैं उन सभी की मौत हो गई है। तो इस PLANECRASH की वजह से बहुत सारे लोगों में से आपने कई बार फरमाइश की, कई कई बार कहा गया था मुझे कि एक मलेशिया एयरलाइंस की जो प्लेन मिसिंग है उसके बारे में कुछ बताएं, उसकी कहानी सुनाएं। और इत्तेफाक की बात है कि आज चूँकि जकार्ता से ये प्लेन उड़ा था और इंडोनेशिया के ही एक दूसरे शहर में इसको जाना था, करीब एक घंटे दस मिनट की टोटल दूरी तय करनी थी, लेकिन प्लेन के टेक ऑफ के तेरह मिनट के बाद ही एयर ट्रैफिक कंट्रोल यानी एटीसी से उसका संपर्क टूट गया और जिसकी वजह से यह हादसा हुआ। बाद में वहीं समंदर से अभी तक कुछ मलबा मिलने की खबर आ रही है जिसमें कुछ प्लेन के सीट्स हैं, कुछ आईडी कार्ड्स मिले हैं, लेकिन बॉडी अभी तक नहीं मिली है, ना प्लेन का बाकी मलबा मिला। अंदेशा यही कि शायद वो समंदर की बहुत गहराई में हो, तो वहाँ तमाम टीमें लगी हुई हैं। पर इत्तेफाक की बात यह है कि जो प्लेन आज जहाँ क्रैश किया है, हाल के सालों में ऐसे बहुत सारे हादसे हुए हैं।
दुनिया की दूरी कम करने के लिए हवाई जहाज़ बनाया गया था और इसमें काफ़ी कामयाबी भी हुई, क्योंकि हम अब कहीं भी बहुत जल्दी पहुंच जाते हैं, वरना दुनिया इतनी बड़ी है कि इसको नापने में ही सालों लग जाए। तो एक अच्छी चीज़ तो है ये, लेकिन ऐसे जब हादसे होते हैं तो कई बार बड़ा अफसोस भी होता है और फिर जो जानें हैं वो इस तरह से जाती हैं। जो ख़बर जिसके बारे में आप लोगों ने बात की थी वो मलेशिया एयरलाइंस, ये वो प्लेन है जो 2014 में 8 मार्च सन 2014 से गायब है। आज ये 2018 हो गया, करीब ढाई साल हो गए हैं, आज नहीं मिला है। और सबसे बड़ी बात यह है कि दुनिया में किसी भी एविएशन की हिस्ट्री में कोई ऐसा प्लेन जो गायब हुआ, उसका सबसे बड़ा जो सर्च ऑपरेशन और सबसे महंगा सर्च ऑपरेशन है वो मलेशिया एयरलाइंस के लिए ही, जो पिछले चार साल से लापता है। इसमें कई बार ख़बर आई कि कहीं और मलबा मिला, एक बार आई कि ऑस्ट्रेलिया में पर्थ से कुछ दूरी पर उसका प्लेन का कुछ मलबा मिला था, लेकिन फाइनल ना मलेशियन अथॉरिटी ने ना चीन ने कभी इसके ऊपर मोहर लगाई है। तो ये दुनिया का सबसे बड़ा महंगा सर्च ऑपरेशन था जिस पे अरबों रुपए खर्च किए गए। 25-30 से ज़्यादा कंट्री, करीब सैंतालीस हज़ार किलोमीटर की तलाशी, समंदर ज़मीन सब मिलाकर एक पूरा अभियान चला, लेकिन इस प्लेन का सुराग नहीं मिला। तो इसी की पूरी कहानी है। आठ मार्च 2014 को कुआलालंपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से एक प्लेन टेक ऑफ करता है, बोइंग seven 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 two double zero, और इसका नंबर जो उड़ान संख्या था, फ़्लाइट नंबर, वो MH370, जिसके नाम से ही ये बाद में फेमस हो गया क्योंकि अपनी गुमशुदगी की वजह से। तो M H three seven zero Kuala Lumpur international से उड़ान भरता है और इसको बीजिंग जाना था, चीन, और ये डायरेक्ट फ्लाइट थी, इसको कहीं और रुकना नहीं था। तो कुआलालंपुर से बीजिंग के लिए जो दूरी थी वो साढ़े छः घंटे में पूरी करनी थी और रात बारह बजे ठीक ये कुआलालंपुर से टेक ऑफ करता है ये प्लेन, और साढ़े छः घंटे के हिसाब से अगले दिन सुबह यानी नौ मार्च, उसी दिन आठ मार्च चूँकि बारह बज चुका था, आठ मार्च के सुबह साढ़े छः बजे बीजिंग एयरपोर्ट पे, इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे इसको लैंड करना था। प्लेन के अंदर कुल दो two two seven, two hundred and twenty seven passenger plus twelve crew member, दो पायलट और दस क्रू मेंबर थे। तो कुल मिलाकर two hundred and thirty nine crew member and passenger इस प्लेन में बोर्ड थे।
सब कुछ ठीक ठाक था, प्लेन टेक ऑफ करता है। अच्छा हाँ, इसमें जो दो टू थर्टी नाइन पीपल थे, इसमें ये चूँकि कुआलालंपुर से बीजिंग जा रहा था तो उसमें चीन के ही ज़्यादातर पैसेंजर थे। टोटल 227 पैसेंजर में 154 चीन के थे, इसके अलावा 38 जो है वो मलेशिया के थे, चार अमेरिकी थे और पाँच अपने इंडियन भी थे हिंदुस्तान से। इनके अलावा बाकी अलग अलग कंट्री के थे। तो कुल जो लिस्ट आई थी पैसेंजर की, उसमें 14 कंट्री के 227 पैसेंजर इसमें सवार थे, 12 क्रू मेंबर के अलावा। और जाहिर सी बात है इसमें 154 चीनी थे, प्लेन चूँकि चीन जा रहा था। टेक ऑफ के करीब कहते हैं कि पैंतीस सैंतीस मिनट के बाद जब ये करीब 150 किलोमीटर साउथ चाइना सागर की तरफ ये जब जा रहा था, तब उससे पहले उसने आखिरी बार जो पायलट ने मैसेज दिया था एटीसी को उस वक्त, और उसने ये कहा कि ऑल राइट गुड नाइट। ये लास्ट मैसेज था MH370 का कुआलालंपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के एयर ट्रैफिक कंट्रोल को टेक ऑफ के सैंतीस मिनट के बाद। पायलट ने इसके अलावा कुछ नहीं कहा, ना कोई टेक्निकल गड़बड़ी है या कोई और प्रॉब्लम है, बिल्कुल एकदम नॉर्मल बातचीत। और उसने लास्ट में ये कहा था ऑल राइट गुड नाइट, और इसका मतलब था कि प्लेन अपने तय रफ्तार से अपनी मंजिल की तरफ जा रहा था और उसमें कोई दिक्कत नहीं थी। तो ये आखिरी बातचीत करीब सैंतीस मिनट के बाद होता है और उसके बाद थोड़ी देर के बाद एयर ट्रैफिक कंट्रोल से MH370 का कांटेक्ट टूट जाता है। अब यहाँ दो चीज़ें आप में से ज़्यादातर लोग जानते होंगे, कुछ को नहीं पता है। तो आ, प्लेन जब हवा में होता है तो वो हमेशा उसका ज़मीन के साथ एक कनेक्शन होता है और वो होता है एटीसी से, एयर ट्रैफिक कंट्रोल जिसको हम लोग कहते हैं। तो जिस एटीसी के रडार में ये प्लेन जहाँ से क्रॉस कर रहा था उस एटीसी के कांटेक्ट में वो आता है और एटीसी से ज़मीन के ज़रिए गाइडेंस भी मिलती है और वो प्लेन उसी हिसाब से, क्योंकि आसमान में भी एक रूट होता है, आप पूरे आसमान में आप कहीं भी प्लेन नहीं उड़ा सकते, एक उनका भी एक कॉरिडोर होता है, एक रूट होता है जिसके अंदर आपको चलना होता है। तो ये नीचे से एटीसी आपको सारी चीज़ें गाइड करती है। तो जब तक प्लेन एटीसी के संपर्क में रहता है तो मतलब सब कुछ ठीक है, अगर एटीसी से संपर्क टूट गया तो मान के चलिए कि प्लेन के साथ कुछ गड़बड़ है और 99.9% में मान लीजिए कि फिर PLANECRASH कर गया, हादसा हो गया। तो कुआलालंपुर एटीसी के साथ सैंतीस मिनट तक इसका संपर्क रहता है। सैंतीस मिनट के बाद इस मैसेज के बाद ऑल राइट गुड नाइट, इस प्लेन का संपर्क कांटेक्ट एटीसी से टूट जाता है। जबकि कोई गड़बड़ी की सूचना नहीं दी थी पायलट ने, किसी और तरह का कुछ बात इनमें कहा नहीं गया था। तो ये एक अजीब चीज़ थी। अब जैसे ही ये कांटेक्ट टूटता है तो एक एटीसी को ये ख़तरा लगने लगता है कि कुछ गड़बड़ है, क्या हुआ क्या नहीं हुआ है। एटीसी अपने काम में लग जाती है कि ये ये प्लेन कहाँ है पता करने के लिए। इसी बीच में सैंतीस मिनट के आसपास ये संपर्क टूटता है और उनचास मिनट के बाद टेक ऑफ के, मतलब रात बारह बज के उनचास मिनट पर 8 मार्च 2014 को अचानक उस प्लेन का जो ट्रांसपोंडर था वो भी बंद हो जाता है। ट्रांसपोंडर असल में होता है जिसके ज़रिए आप एटीसी के संपर्क में रहते हैं और वो पायलट के हाथ में होता है। अगर ट्रांसपोंडर को आप ऑफ कर दें तो आपका कनेक्शन ज़मीन से कट जाता है और ये पता चल जाता है कि ये टेक्निकल वजह से हुआ या किस वजह से हुआ, लेकिन वो ट्रांसपोंडर जानबूझ के बंद किया गया था, ये रिकॉर्ड पे है। अब ट्रांसपोंडर बंद करने का मतलब है कि ज़मीन से आपका कनेक्शन नहीं है, आप खतरा मोल ले रहे हैं। अब ये एक अजीब सी चौंकाने वाली चीज़ थी, ये पूरे उसमें रिकॉर्ड में सामने आया था। अब इधर एटीसी से संपर्क टूट चुका है, ट्रांसपोंडर ट्रांसपोंडर बंद हो चुका है, लगा कि प्लेन के साथ कुछ हो गया है, लेकिन तभी जो आर्मी के अपने सैटेलाइट होते हैं, सेना के जो मलेशियन के थे वहाँ पे, वो एक राडार पे देखते हैं, MH370 को पकड़ लेते हैं और वो उनके राडार पे आ जाता है। उनके थोड़े हाई फाई, उनके ज़्यादा वो अच्छे वो थे। कमाल की बात ये थी कि उसके बाद वो देखते हैं कि वो एक तरफ से गुजर रहा है और उस राडार के ज़रिए जब वो गुजरने की बात आई थी, प्लेन को जो आखिरी बार राडार ने पकड़ा था वो देखा था कि ये प्लेन हिंद महासागर में ये पाकिस्तान होते हुए कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान की सीमा से होकर थाईलैंड के बीच कहीं जा रहा है। ये जो आर्मी के रडार ने पकड़ा था, जबकि इसका रूट चीन की तरफ था, इसको जाना चीन की तरफ था। अब दूसरे चौंकाने वाली चीज़, एटीसी से संपर्क टूट चुका है, ट्रांसपोंडर बंद है, लेकिन संपर्क टूटने के बावजूद इस आर्मी के रेडार की वजह से ये पता चला कि उसके बाद भी प्लेन अगले सात घंटे तक उड़ता रहा। अब ये हैरान करने वाली बात थी कि आप किसी भी रेडार के संपर्क में नहीं है, आप किसी एटीसी के कांटेक्ट में नहीं है, उसके बावजूद ये प्लेन, अच्छा इस प्लेन के अंदर जो ईंधन था वो इतना था कि वो उड़ सकता था, साढ़े छः घंटे का तो आपका रन ही था कुआलालंपुर से बीजिंग तक, और उसके अलावा एक्स्ट्रा हमेशा ईंधन होता है। तो एटीसी से संपर्क टूटने के बावजूद ये प्लेन अगले सात घंटे तक उड़ता रहा और ये बात बड़ी चौंकाने वाली थी। लेकिन फिर आर्मी के जो रेडार थे उससे भी ये गायब हो गया। अब यहाँ पे एक दूसरी चीज़ आई कि ये जो सारे सेटेलाइट है, रेडार है, एटीसी है, इसको चकमा देके कोई प्लेन क्या उड़ सकता है, ये सवाल उठा था बहुत। तो इसमें एक उस वक्त जो आई पूरी इन्वेस्टिगेशन हुई, उसमें हुआ कि ये ऐसा मुमकिन हो सकता है और एविएशन में ऐसा हो सकता है। इसके लिए एक टर्म है जो कि कोई एक प्लेन सिंगल ब्लिप एक टर्म है, single blip B L I P, कि अगर कोई एक प्लेन जा रहा है और उसी प्लेन के रास्ते में सेम उसी प्लेन की हाइट में सेम उसी प्लेन के आगे या पीछे एक दूसरा प्लेन हो, तो आपका जो राडार है वो सिर्फ एक प्लेन को पकड़ेगा, दो को नहीं। सपोज अगर ये प्लेन जा रहा है और इस प्लेन के पीछे पीछे ये आ रहा है, तो एक प्लेन को राडार पकड़ रहा है, दूसरे को नहीं। एक ये धोखा देने का एक होता है जिसको सिंगल ब्लिप कहते हैं। तो अगर वो उसी रूट पे, उसी हाइट पे, उसी के पीछे, उसी रफ्तार से चल रहा है, तो रडार सिर्फ एक को पकड़ेगा। तो ऐसे करके आप दूसरा प्लेन छुपा सकते हैं। ये कई बार दुश्मन देश और ये ये हथकंडा अपनाया करते थे। तो एक चीज़ ये आई। दूसरी आई कि ये प्लेन सात घंटे तक फिर उड़ता कैसे रहा। तीसरी की अगर इसका ट्रांसपोंडर ऑफ किया गया, इसका मतलब है जानबूझ के किया गया, तो क्या प्लेन पे पायलट ने ऐसा किया या फिर पायलट को कुछ लोगों ने काबू कर लिया था और प्लेन हाईजैक हो गया है। तो ये सारे सवाल थे, हालांकि अभी जवाब कुछ नहीं है। इसके बाद एक चीज़ और आई जो रडार और उसके ज़रिए कि इस प्लेन को तय, एक प्लेन जो जिसकी हाइट होती है आमतौर पर जो पैसेंजर प्लेन है फोर्टी थाउजेंड चालीस हज़ार फीट की हाइट तक प्लेन उड़ता है। उसके बाद अगर वो जाता है तो फिर <clears throat> ऑक्सीजन के बिना दस पंद्रह मिनट से ज़्यादा आदमी रहेगा नहीं, वो बेहोश हो जाएगा, ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है। तो इसीलिए जनरली जो प्लेन की हाइट होती है वो तीस से चालीस हज़ार फीट की होती है। इसके बारे में एक रिपोर्ट ये भी आई जो सारे रेडार के ज़रिए पकड़ा गया कि एक वक्त में ये प्लेन 47,000 हाइट तक पहुंच चुका था। 47,000 हाइट बहुत होता है और 47,000 हाइट पे ये प्लेन 10 मिनट से ज़्यादा रहा। इसका मतलब है कि हो सकता है उसमें बहुत सारे पैसेंजर बेहोश हो गए हों। उसके बाद फिर एक वक्त ऐसा आया जब ये प्लेन 27,000 हाइट पे नीचे तक आ गया, मतलब बीस हज़ार फीट हाइट इसने अपनी गिरा दी। 27,000 हाइट पे आने का मतलब ये है कि ये जो बाकी सारे रेडार हैं जितने भी जिस जिस जगह से गुजरा था वहाँ का एटीसी जो एयर ट्रैफिक कंट्रोल है उसके उस जद में आने से, उसकी रेंज में आने से ये अपने आप को बचा लिया। और सत्ताईस हज़ार फुट का मतलब है कि फीट का मतलब है कि ये उसके नक्शे पे नहीं आया, तो प्लेन गुजरा नहीं गुजरा ये देख के एटीसी नहीं बता सकता है। तो ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, एक सैंतालीस हज़ार की हाइट पे ले जाना, लेकिन क्यों ले जाना, क्योंकि वहाँ पे आप पैसेंजर की जान को ख़तरे में डाल रहे हैं। दूसरा ट्वेंटी सेवन थाउजेंड की हाइट पे एकदम नीचे आ जाना, यहाँ पे ये मतलब समझ में आता है कि आप अपने आप को छुपा रहे हैं, आप अपने आप को बाकी के राडार से बचा रहे हैं। तो ये दो चीज़ें थी। अब उसके बाद सात घंटे तक प्लेन उड़ता रहा, जाना था चीन के रूट पे, ये रूट इसने दूसरा ले रखा है। तलाशी शुरू हुई, कुछ पता नहीं चल रहा आसपास में, जहाँ जहाँ जिस जगह से गुजरा वहाँ पे सारे कोई मलबा नहीं मिला। इसी दौरान में एक सी टी बी टी ओ है, ये जो दुनिया भर में जो न्यूक्लियर ब्लास्ट होता है, परमाणु विस्फोट, उसके ऊपर ये नज़र रखता है और उसके ऊपर ये काम करता है ये संगठन सी टी बी टी ओ। तो इसने भी उस दिन 8 मार्च को साउथ ईस्ट एशिया, चूँकि इसका पूरा जो लास्ट रेडार पे जो पकड़ा था MH370 इसी रूट पे था, उस रूट के सारे नक्शों को, उस रूट के सारी चीज़ों को खंगाल लिया, लेकिन सी टी बी टी ओ ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि 8 मार्च से लेके, मतलब जिस वक्त ये प्लेन का 7 घंटे तक का जो सफ़र है पूरा, उसमें कहीं कोई ऐसा विस्फोट नहीं हुआ है, कहीं पर कोई ऐसा PLANECRASH नहीं हुआ, कहीं पे कोई ऐसा प्लेन गिरा नहीं है जिसकी वजह से हम ये कह सकें कि हाँ ये MH370 वहाँ पे क्रैश किया होगा। तो सी टी बी टी ओ की रिपोर्ट आ गई कि इसमें ऐसा कुछ था नहीं, ईंधन था तो ये 7 घंटे तक उड़ सकता था, तो वो भी कुछ नहीं पता चला। अब यहाँ पे फिर जब इंक्वायरी हुई तो सवाल आए, <coughs> बेसिकली 4 सवाल थे जो इस मिस्ट्री को गहरा रहे थे और उन्हीं में इसका जवाब छुपा था। पहला कि ये प्लेन अगर क्रैश नहीं हुआ, एटीसी से संपर्क टूटने के बाद भी 7 घंटे तक उड़ता रहा, तो फिर ये कहाँ गया, कहाँ लैंड किया, किस जगह उतरा, कुछ पता नहीं। दूसरा, अगर ये क्रैश कर गया तो फिर इसका मलबा कहाँ है, क्योंकि करीब जैसा मैंने आपको बताया है कि 26 कंट्री की टीम <coughs> एक साथ इस मिशन पे इसको ढूँढने के लिए लगी। एविएशन की हिस्ट्री का ये सबसे बड़ा सर्च ऑपरेशन था, सबसे महँगा सर्च ऑपरेशन था। 47,000 किलोमीटर या बल्कि माइल्स की जगह को खंगाल डाला गया, सैटेलाइट से बाकी चीज़ों की मदद ली गई, लेकिन कहीं मलबा नहीं मिला और वो आज भी नहीं मिला, 4 साल के बाद भी। तो सवाल ये है कि पहला, अगर ये क्रैश नहीं हुआ तो कहाँ है, दूसरा, अगर क्रैश हुआ तो इसका मलबा कहाँ है, तीसरा एक ये था कि इस प्लेन को हाईजैक भी किया जा सकता है, ट्रांसपोंडर ऑफ हो गया तो इसका मतलब है अगर पायलट की इसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं है तो फिर इसमें आतंकवादी हो सकते हैं, तो उन्होंने प्लेन पे कब्जा किया तो वो प्लेन को कहाँ ले गए। अब उसके बाद एक चीज़ उसमें और आई थी कि इस प्लेन में MH370 में ख़ास किस्म के पहिए लगे हुए थे। आम तौर पे जो बोइंग होते हैं, जो पैसेंजर प्लेन, उसमें 4 और 6 पहिए का वो होता है पेयर। इसमें ये जो कहा गया था कि 12 पहियों का एक पेयर था, उसकी वजह ये थी कि उससे आप इस प्लेन को रनवे के अलावा कच्ची जगह पे भी उतार सकते हैं या छोटे रनवे पे भी उतार सकते हैं। इस प्लेन में ये खासियत थी। तो एक डाउट हुआ कि इसको कहीं जिस जगह पे लास्ट में देखा गया था साउथ ईस्ट एशिया की तरफ, तो वहाँ क्या किसी आतंकवादी संगठन ने इस प्लेन को नीचे उड़ाकर और फिर उतार लिया।
तो अगर ये किडनैप हुआ तो फिर हाईजैक हुआ तो कहाँ ले गए? और सबसे बड़ा सवाल ये था कि ये प्लेन रडार से कैसे गायब हो गया, क्योंकि इस बात के सबूत हैं कि ये एटीसी से कांटेक्ट टूटने के बाद भी इसका ये सात घंटे तक उड़ता रहा, तो वो कहाँ गया? और अगर हाईजैक हुआ तो उस हाईजैकिंग के बदले में कभी कोई डिमांड क्यों नहीं मांगी गई? ये जो 227 पैसेंजर थे, 12 क्रू मेंबर थे, और उनको अगर हाईजैक ही करना है तो हाईजैक करने का हमेशा मकसद होता है अपनी डिमांड सामने रखना। लेकिन चार साल में ना किसी ने क्लेम किया कि हमने इसको हाईजैक किया, ना किसी ने कभी इस पर डिमांड रखा, तो वो कहाँ गया? बीच बीच में फिर जब भी सर्च ऑपरेशन चला तो उसमें बहुत सारी खबरें आई। एक आई कि सेटेलाइट के कैमरे ने हिंद महासागर में देखा था कुछ टुकड़ा और कहा गया था कि ये MH370 का है, लेकिन बाद में पता चला कि वो नहीं है। एक पर्थ के पास ऑस्ट्रेलिया की बात आई थी, उसमें कहा गया कि नहीं है। तो कई ऐसे बीच बीच में आए कि कुछ मलबे के मिलने की बात थी, लेकिन इसके ऊपर कभी फाइनल किसी ने मुहर नहीं लगाई। तीन साल के सर्च ऑपरेशन के बाद करीब एक सौ बीस हज़ार स्क्वायर किलोमीटर, यानी जैसा मैंने कहा कि करीब सैंतालीस हज़ार किलोमीटर पूरे समंदर की खाक छानी गई इस प्लेन के मलबे को ढूँढने के लिए, लेकिन कुछ पता नहीं चला। आखिरी में जनवरी 2017 में इस ऑपरेशन को रोक दिया गया और ये कहा गया कि इसमें हमें कोई कामयाबी नहीं मिली। मार्च 2014 में प्लेन गायब हुआ था। तीन साल तक इसकी तलाशी ली गई, इतने कंट्री के लोग मिलकर उसमें सारे एक्सपर्ट, और जनवरी 2017 में एक रिपोर्ट आई कि इस ऑपरेशन को बंद किया जा रहा है क्योंकि इसमें कोई कामयाबी नहीं मिली। लेकिन चूंकि अब मलेशिया के ऊपर दबाव भी था कि इसको ढूंढना है, पता करना है, तो जनवरी 2018, जनवरी 2017 में इसको बंद किया गया और एक साल के बाद जनवरी 2018 में एक प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर जो है वो समंदर और इन सारे जो इलाकों की छानबीन और ये करते हैं, उनके ज़रिए इस खोजी अभियान को चलाया गया फिर जनवरी 2018 में। लेकिन जुलाई 2018 में छः महीने के बाद उन्होंने भी हाथ पैर अपने खड़े कर लिए और उन्होंने कहा कि उन्हें कोई कामयाबी नहीं मिली। तो लास्ट इस मामले में जो अपडेट है वो ये है कि जुलाई 2018 में भी ये तलाशी अभियान को रोक दिया गया और इसके बारे में कुछ पता नहीं है। इन सारी चीज़ों के अलावा जैसे मैंने कहा क्रैश किया, हाईजैक हुआ, टेक्निकल फॉल्ट की कोई बात सामने आई नहीं क्योंकि प्लेन लगातार एटीसी से संपर्क टूटने के बाद भी उड़ रहा था। अब एक चीज़ आती है इसके ऊपर, एक अमेरिका ने शुरू में जो इस पायलट को लेके जो एम एच इस प्लेन को मलेशियन एयरलाइंस को जो उड़ा रहा था उस दिन 8 मार्च को, तो उनका जो मेन पायलट था उसके ऊपर एक शक जताया गया था कि ये हो सकता है कि उसने इसको क्रैश करा दिया। हालांकि फिर आ गया कि मलबा तो मिला नहीं। इस प्लेन के जो पायलट थे, जो मेन पायलट थे इसके, वो थे कैप्टन ज़हारी अहमद शाह, ये मलेशिया के ही थे। और दूसरे थे जो <coughs> एक दूसरा पायलट था उसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा।
ज़हारी अहमद शाह मलेशिया के बहुत ही सीनियर मोस्ट पायलटों में उनकी गिनती होती है, लेकिन कहते हैं कि ये वहाँ पॉलिटिकल उसमें भी इन्वॉल्वमेंट था इनका। जो वहाँ पे लीडर ऑफ अपोजिशन थे 2014 में अनवर इब्राहिम, ये उसके कट्टर सपोर्टर थे। और अनवर इब्राहिम के ख़िलाफ़ कुछ मामला चल रहा था तो कोर्ट में पेशी होती थी, तो एक बार इस कैप्टन ज़हारी अहमद शाह को बाकायदा कोर्ट में भी देखा गया था। और उस वक्त एक तस्वीर भी आई थी कि जिस दिन ये फ़्लाइट 8 मार्च को लेके इनको उड़ना था, उससे एक दिन पहले एक टी शर्ट के साथ इनकी फ़ोटो आई थी कैप्टन ज़हारी अहमद शाह की, जो इस प्लेन के पायलट थे, जिस पर लिखा हुआ था कि डेमोक्रेसी इज़ डेड. ये मलेशिया के बारे में था। और अनवर इब्राहिम को बाद में जेल भेज दिया गया था, तो उसी के बाद ये ये टी शर्ट भी लिखा गया था। तो एक शक ये था कि अनवर ज़हारी अहमद ने शायद इसके पीछे कुछ किया हो। एक उस वक्त अमेरिका की और रिपोर्ट आई थी और फ़ोटो भी जारी किया गया था कि अनवर अहमद अनवर ज़हारी अहमद शाह के बारे में यह था कि ये कॉकपिट में सिगरेट बहुत पीता है, नंबर एक। नंबर दो, ये कॉकपिट में क्रू मेंबर्स को भी बैठा लेता है और लड़कियों के साथ ये बहुत ज़्यादा खुला हुआ रहता है, जो कॉकपिट में फीमेल जितनी भी एम्प्लॉय होती हैं। और उसके एक दो फ़ोटो भी जारी हुए थे जो थोड़े से अजीब से फ़ोटो थे कॉकपिट के ही इस पायलट के साथ। तो अमेरिका ने ये चेताया भी था मलेशिया को कि इससे कभी भी हादसा हो सकता है। तो अब एक सवाल यहाँ पे ये भी था कि क्या ये लापरवाही, ये सिगरेट या कॉकपिट में एयर होस्टेस और उनको बैठाना और प्लेन को यूं ही छोड़ देना, वो तो वजह नहीं बनी। लेकिन ये सारी चीज़ें हवा हवाई हैं। कुल मिला के कहानी ये है कि अगर ये PLANECRASH हुआ है तो आज तक इसका मलबा नहीं मिला, हाईजेक हुआ आज तक इसके लिए डिमांड नहीं किया गया, और ये अगर पायलट और स्टाफ की गलती है तो उसका कोई सबूत नहीं मिला है। तो एक कुल मिला के ये एक रहस्य जो है, आज चार साल के बाद भी ये एक रहस्य बना हुआ है कि आखिर ये जो मलेशियन एयरलाइंस का ये जो प्लेन था ये गया कहाँ और MH370 का राज है क्या? आसमान निकल गया, ज़मीन खा गई, समंदर में समा गया, या फिर कुछ और हुआ। तो ये थी पूरी MH370 की कहानी। और हालांकि ऐसे बहुत सारे पुराने केसेस हैं जिसमें मुझे याद आता है कि बहुत ज़माने ज़माने के बाद मलबा मिला है। जैसे भी हाल में था एक एक शिप कई सौ कई सालों के बाद वो समंदर के अंदर से मिला है। कई बार ऐसा आता है कि ख़जाना पुराना मिला है। तो MH370 का भी हो सकता है कि कभी पूरा सच सामने आए कि आखिर हुआ क्या था। इस पर बहुत सारे इल्ज़ाम ये भी लगे थे कि रशिया ने एक बार ये कहा था उसी दौरान में कि इसमें चूँकि चीनी मुसाफिर ज़्यादा थे और ये रूट भटक गया था तो अमेरिका ने इसको देखा था, अमेरिका के उस एरिया में आ गया था, तो जहाँ पे अमेरिका का बेस था इस एरिया में, तो उन्होंने इस प्लेन को हाईजेक कर लिया या गिरा दिया। लेकिन फिर बात वही है, हाईजेक किया तो कहाँ गया, गिरा दिया तो मलबा कहाँ है। तो ये सारे सवाल और बातें इसको लेके बहुत सारे हैं, लेकिन कुल मिला के दो ऐसे ऑपरेशन चले, सर्च ऑपरेशन, दोनों नाकाम। और हाँ, मलेशिया ने जब बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ा था तो इस हाईजेक के एक महीने बाद ही बाकायदा ऐलान कर दिया था कि इस MH370 में जितने भी मुसाफिर हैं उनमें से कोई ज़िंदा नहीं है, वो सारे मारे जा चुके हैं। लेकिन लोग ज़िंदा होने के सबूत मांगते हैं, इस केस में उल्टा था, यहाँ पे लोग मुर्दा होने के सबूत मांग रहे हैं। और आज भी वो दो सौ उनतालीस लोगों के फैमिली वाले, घर वाले, वो कहते हैं कि हमें, हमारे जो लोग थे उसमें उनके आप मुर्दा होने के ही सबूत दे दो, और उस मुर्दा होने का भी फ़िलहाल कोई सबूत नहीं है। तो ये थी पूरी कहानी। आ, मैंने कोशिश की आपको जो फैक्ट्स के साथ सुनाने की और जो अलग-अलग इसमें अभी तक जांच हुई उसके ज़रिए बताने की। तो आप बताइएगा आपको कैसी लगी, इसमें कुछ छूट गया हो या इसमें कुछ गलत हुआ हो तो आप मुझे मेल ज़रूर कीजिएगा। हाँ, crime Tak official at Gmail dot com, दूसरा शम्स डॉट खान एट आज तक डॉट कॉम। अब हिकाक इससे अगर जुड़ा हुआ कोई सवाल हो।
तो लोग पूछ रहे हैं कि आज भी जो एक्सीडेंट हुआ था उसके बारे में कुछ बता दीजिए।
आज का जो एक्सीडेंट हुआ था, <coughs> ये प्लेन <coughs> जकार्ता से, इंडोनेशिया की जो राजधानी है वहाँ से एक टापू है, उसका एयरपोर्ट का एग्जैक्ट अमीर या अमर करके एयरपोर्ट है, वहाँ पर उतरना था। एक घंटा दस मिनट की टोटल दू, दूरी थी इसको, और सुबह ये छः बज के दस मिनट पर उड़ा। हालांकि तेरह मिनट ये रनवे खाली नहीं था तो तेरह मिनट देरी से ये प्लेन उड़ा। और उड़ने के बाद ठीक तेरह मिनट के बाद पायलट ने जकार्ता एटीसी को अचानक खबर दी कि, और उस वक्त ये समंदर के ऊपर उड़ रहा था और करीब तीस हज़ार फीट की ऊंचाई थी, कि प्लेन में कुछ टेक्निकल ख़राबी आ गई है तो मैं वापस आ रहा हूँ जकार्ता एयरपोर्ट पे। और इधर से एयरपोर्ट कुछ रिएक्ट करता कि अचानक उसके बाद संपर्क टूट गया, क्योंकि जब पायलट बात कर रहा था उस वक्त फिर अचानक तेज़ी से हाइट कम होती जा रही थी प्लेन की, और बात करते करते ही दो हज़ार फीट नीचे आ गई थी। उसके बाद कुछ पता नहीं क्या हुआ, और चूँकि सिर्फ ये तेरह मिनट जकार्ता एयरपोर्ट से उड़ान भरे हुए हुआ था, उस तेरह मिनट के बाद ही या जैसी एटीसी को कंफर्म इन्फॉर्मेशन दी और उसके बाद ये PLANECRASH कर गया। तो उसके बाद बहुत सारी पानी की, चूँकि ये मालूम था आखिरी एटीसी को लोकेशन की यहाँ पर से आई थी, तो इतना पता चल जाता है एटीसी को कि उस वक्त वहाँ पे ये कहाँ पे उड़ा था। तो जकार्ता के करीब ही था, लेकिन समंदर है नीचे, तो बहुत सारे जहाज़ पानी के गए और वहाँ पे उन्होंने तलाशी अभियान शुरू किया। और चूँकि दिन का वक्त था, ये भी नसीब अच्छा था, तो उन्हें कुछ उस उसी एयरलाइंस के जो लाइन एयरलाइंस है ये लाइन करके आ, उसके कुछ सीट्स मिले हैं, कुछ आईडी कार्ड मिले हैं पैसेंजर के, पर बॉडी नहीं मिली है, बाकी मलबा नहीं मिला। तो उसमें ये कहा जा रहा है कि अगर अचानक इसमें कुछ गड़बड़ी आई तो प्लेन बिल्कुल डीप सी में, समंदर के अंदर वो जा चला गया होगा। तो अब वहाँ पे एग्जैक्ट जो है वो ढूंढेंगे, तलाशी अभियान कोशिश करेंगे कि वो मिले। तो अभी उसकी बाकी लेटेस्ट न्यूज़ आएगी। जो इस इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ इस लायन एयरलाइंस की यही उड़ान जो जकार्ता से आज जिसने उड़ान भरी, कल भी एक जगह से इसने उड़ान भरा तो इसमें तकनीकी ख़राबी आई थी, टेक्निकल प्रॉब्लम थी, और उसके बाद इस प्लेन को एयरपोर्ट पर रोका गया और फिर इसमें जो भी था, जो प्रॉब्लम थी दूर की गई, और उसके बाद उन्होंने क्लेम किया कि अब ये ठीक है, फिट है उड़ने के लिए, इसका तो उड़ान भरने की इजाज़त दी गई। तो दो दिन के अंदर अब यहाँ पे ये सवाल उठता है, हालांकि ये भी कह रहे हैं कि ये बड़ा नया एयरक्राफ्ट था, तो कल टेक्निकल प्रॉब्लम ठीक कर लिया गया, आज फिर उड़ान भरता और तेरह मिनट के अंदर ये PLANECRASH कर जाता है। और अफसोस की बात यह है कि इसमें जो पायलट इस प्लेन के मिस्टर सुनेजा, वो अपने इंडिया के, दिल्ली के, मयूर विहार के, वो भी जहाँ मैं रहता हूँ बिल्कुल उसके पड़ोस के, और बड़ा अफसोसनाक है। तो अभी इसके मलबे को लेके और बाकी चीज़ों के लेके अपडेट आनी है, बट इसकी और पूरी अगर आपको जानकारी है तो आज रात वारदात में ग्यारह बजे इसी पे शो बना रहा हूँ मैं। आ, वो आखिरी के तेरह मिनट क्या हुआ, कैसे हुआ, तो आप वारदात देखेंगे तो आपको उसमें भी इसके बारे में जानकारी मिलेगी।
सर शशांक जी पूछ रहे हैं कहीं इसमें एलियन का कोई कुछ तो है नहीं इस वाले केस में जो आज हुआ है।
शशांक जी पूछ रहे हैं कि हाँ, शशांक जी जो पूछ रहे हैं कि इसमें एलियन का तो कुछ नहीं है।
MH370 में भी।
जो मैंने बताया जितनी सारी बातें आ रही थी कि इसको हाईजैक कर लिया गया, मलबा कहाँ गया, उसमें उस वक्त एक सोशल मीडिया पे ही बहुत चला था कि इस प्लेन को एलियन ने गायब कर दिया। लेकिन ये फिर बातें ही हैं शशांक जी, क्योंकि इसके बारे में कोई प्रूफ, कोई सबूत नहीं है। लेकिन ये आप गलत नहीं कह रहे हैं, उस वक्त ये चीज़ें उठी थी, चाहे इसको आप हल्के में लीजिए या सीरियस लीजिए, लेकिन ये था कि ये प्लेन शायद एलियन ने गायब कर दिया, वो भी एक चीज़ सोशल मीडिया पे उस वक्त काफ़ी चल रहा था।
सर और बरमूडा ट्रायंगल का क्या इशू है, मतलब वो क्या चीज़ है?
बरमूडा ट्रायंगल एक अपने आप में कहानी है, एक जगह है जहाँ पे जाके प्लेन अचानक रहस्यमय हालत में गायब हो जाता है, लेकिन उसके पीछे की कहानी दूसरी है। मैं आपको वो डिटेल में एक दिन कहानी आधा घंटा बैठ के सुनाऊंगा और आपको समझाऊंगा पूरा। चूँकि बरमूडा ट्रायंगल पे मैं कई शोज़ बना चुका हूँ और बड़ा इंटरेस्टिंग भी है उसको सुनना, जानना, समझना, तो मैं जल्दी आपको कोशिश करूँगा कि उसको आपको सुनाऊँगा।
सर क्या कॉकपिट में सिगरेट पी सकते हैं?
कॉकपिट में सिगरेट पी सकते हैं, ये सवाल है कि देखिए प्लेन पहले जो था आ, उसमें स्मोकिंग कई बार होता था, एक अलग जोन होता था जैसे एयरपोर्ट पे आजकल होता है, लेकिन रिस्क में डालना है आपको पैसेंजर को, अपने आप को, प्लेन को, तो फिर ये सारी चीज़ें होती है। तो कॉकपिट पे या तो प्लेन में बिल्कुल भी अलाउड नहीं है ये स्मोकिंग, इवन इंटरनेशनल आप किसी भी प्लेन में, मतलब मुझे इधर का यूरोप साइड में पता नहीं, आ, लेकिन मुझे जहाँ तक जानकारी है शायद पूरी दुनिया में आप प्लेन में स्मोक नहीं कर सकते, क्योंकि इससे आप बाकी सारे मुसाफिरों की जान को ख़तरे में डालते हैं।
सर एक सवाल है कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से क्यों नहीं उनकी हेल्प ली? ऐसी ये, ये ऐसी चीज़ें होती हैं गुम होने की तो
इंटरनेशनल स्पेस एजेंसी से लेके जितनी भी एजेंसियां थीं जो इसमें हेल्प कर सकती थी, मैंने आपको कहा ना 26 कंट्री, 26 कंट्री इसमें इन्वॉल्व थी। इवन इंडिया ने उस वक्त चूँकि साउथ ईस्ट एशिया का मामला आया, हिंद महासागर की बात आई और अपने 5 इंडियन भी थे, तो उन्होंने भी पूरी मदद की पेशकश उसी वक्त कर दी थी। तो सारी एजेंसी, सारे एक्सपर्ट्स अलग-अलग कंट्रीज़ के सब लगे, लेकिन 4 साल का नतीजा है सिफर। आज तक पता नहीं वो प्लेन कहाँ है, मलबा कहाँ है, क्रैश हुआ है, हाईजेक हो गया है तो हाईजेकर कौन है, डिमांड क्यों नहीं है। मतलब कुल मिला के सिर्फ रहस्य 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 है और इसके अलावा कुछ नहीं है।
सर एक सवाल है कि सिर्फ मैग्नेटिक इफेक्ट के कारण कहीं प्लेन कहीं कुछ हो गया हो, मनीष राय का सवाल।
अब वही है कि किस अफेक्ट की वजह से कहाँ हो जाए, ये सारी चीज़ें हवा में हैं मनीष साहब। मैं मतलब इसकी वजह से ये प्लेन ऐसे हो गया, उसकी वजह से हो गया, हम लोग बातें तो कर सकते हैं, लेकिन ऑथेंटिक कुछ नहीं कह सकते क्योंकि इसके बारे में कुछ अभी तक ऐसी रिपोर्ट आई ही नहीं है।
सर कई लोग कह रहे हैं कि चूँकि सैंतालीस हज़ार ऊपर हाइट पे था तो इस वजह से हो सकता है कि मुसाफिर मर चुके होंगे, इस वजह से आतंकियों ने कोई डिमांड नहीं की और उस प्लेन आतंकवादियों ने कहीं डिस्ट्रॉय कर दिया होगा।
कई लोगों का है कि 47,000 फीट के ऊपर ऊंचाई पर ले गए, मुसाफिर मर गए और इसीलिए हाईजैकर ने डिमांड नहीं की है। एग्री, यहाँ पे भी आपकी थ्योरी अच्छी है, लेकिन फिर सवाल मेरा वही है कि अगर वो मर गए, डिमांड नहीं किया, मलबा कहाँ गया? कहीं पर तो 47,000 के हाइट पे थे तो नीचे, नीचे तो ऊपर से नीचे ही आए होंगे, अगर वो क्रैश भी कराया होगा तो वो मलबा कहाँ गया? वही है कि हम इसमें सारे ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है, लेकिन आखिरी में जवाब नहीं है।
सर एक धीरेन्द्र नागर जी हैं, पूछ रहे हैं सर शम्स, शम्स आपकी आवाज़ एक खौफजदा राज पैदा करती है।
धीरेन्द्र नागर साहब शुक्रिया, लेकिन आ, <laughs> इसको तारीफ़ में लूँ या कैसे लूँ? आपने कहा मेरी आवाज़ एक खौफजदा आवाज़ पैदा करती। नहीं, मैं ऐसा नहीं है, मैं बिल्कुल भी डराता भी नहीं हूँ और ना मेरी ऐसी मंशा है, मैं जैसा हूँ वैसे ही आपके सामने बोल देता हूँ।
सर एक उमेश कुमार जी है सर, वो पूछ रहे हैं कि सर आप बीच बीच में केबीसी केबीसी के कारण अपना शो बंद मत किया कीजिए, मैं नशा नहीं करता हूँ लेकिन मैं आपके शो का एडिक्टेड हूँ, तो प्लीज़ आप बंद मत किया कीजिए।
उमेश कुमार जी, मैं बिल्कुल केबीसी की वजह से शो बंद नहीं करता हूँ और ना मैंने पहले किया। वो बीच में अमृतसर हादसा हो गया था, रेल हादसा, उस वजह से, और ऐसी कई चीज़ें आ जाती हैं तो उस वजह से करना पड़ता है। पर मेरी कोशिश है कि इस हमारी और आपकी इस कहानी के बीच में कोई ना आए और मैं इसी तरह आपको सुनाता रहूँ।
सर कई लोग आपको बधाई दे रहे हैं कि दो लाख हो गए हैं, कांग्रेट्स सर।
आ, बहुत सारे यहाँ से दीपक हंस के कह रहा है कि बधाई दे रहे हैं, 2 लाख हो गए। मैं बधाई के लिए शुरू में ही कहा था, हाँ हम लोग नहीं, हाँ ये दीपक, आसिम, वर्णिका, ये लोग बहुत मेहनत करते हैं। मुनीश देवगन है एक हमारे यहाँ, एक अमित सिंह हैं, लोकेंद्र है, मुमताज़ हैं, बैनर्जी हैं, ये सारे लोग भी बहुत काम करते हैं और इन्होंने अलग अलग वक्त में किया भी है। लेकिन मेरा मानना है कि इन सबसे ज़्यादा असली हकदार आप लोग हैं, जिनकी प्यार है और आप ही हैं जो इस परिवार के नंबर को बढ़ाते रहते हैं और लोग नए नए जुड़ते जाते हैं। बस इसी तरह आप अपना प्यार देते रहिए और अपना इस परिवार को इसी तरह बड़ा करते रहिए। अब मैंने सब्सक्राइब के लिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों की आई थी, मेरे पास मेल आता है कि आप प्लीज़ अपील ना करें, इसलिए मैंने अब इसको छोड़ दिया है। और मैं <coughs> मुझे लगता है कि अपने आप बढ़ रहा है, तो मुझे आपसे कहने की ज़रूरत भी नहीं है अब।
सर एक सूरज सिंह जी है, वो बोल रहे हैं सर बिहार तक लेके आइए, यहाँ बहुत ज़्यादा क्राइम है।
हम्म। <coughs> सूरज सिंह जी, सूरज सिंह जी कह रहे हैं बिहार तक लेके आइए।
हाँ।
सूरज सिंह जी आपकी मुराद पूरी हो गई। बहुत जल्द श्वेता जो है वो बिहार तक लेकर आ रही हैं और मुझे लगता है अगले एक आध महीने में आपके सामने होगा बिहार तक। तो जितने बिहार की खबरें आप उसमें डालिए।
सर आप कभी सीबीआई वर्सेस सीबीआई की मतलब कुछ अभी आज क्या हुआ या क्या होने वाला है इसको कुछ बता
सीबीआई वर्सेस सीबीआई में आज कोर्ट में मामला था जिसमें एक नवंबर तक राकेश अस्थाना की गिरफ्तारी पे हाईकोर्ट ने रोक लगा दी है, लेकिन एफआईआर क्वैश करने का जो उनके ऊपर उनके खिलाफ एफआईआर था वो मना कर दिया है और अभी लड़ाई चल रही है। लेकिन असली इंटरेस्टिंग जो कहानी सामने आएगी, दो हफ्ते का टाइम दिया सुप्रीम कोर्ट ने कि अनिल वर्मा के ख़िलाफ़ जो मामला था या वो सीबीआई के डायरेक्टर पद पर रहेंगे या नहीं रहेंगे, इसके लिए दो हफ्ते का वक्त दिया है। और वो दो हफ्ता जो है फ्राइडे को लास्ट दिया था, तो इस फ्राइडे छोड़ नेक्स्ट फ्राइडे तक हमें वेट करना पड़ेगा, तब सीबीआई की हमें थोड़ी और इंटरेस्टिंग कहानी समझ में आएगी।
सर शशि भूषण तिवारी जी हैं, वो बोले कि एक बार मेरा नाम ले दीजिए, बहुत देर से
शशि भूषण तिवारी जी नमस्कार, थैंक यू वेरी मच. और आप बस इसी तरह देखते रहिए और हौसला बढ़ाते रहिए।
सर आपको लगता है कि यूएफए साइटिंग हुई होगी कहीं, उड़न तस्करी दिखी होगी इंडिया में कहीं? ऋषभ आदर्श जी का सवाल है, वो लगातार पूछ रहे हैं।
ऋषभ आदर्श जी कह रहे हैं उड़न तश्तरी दिखी होगी या इस तरह। फिर मैंने वही कहा ऋषभ जी कि इसमें सारे आप जितने भी ऑप्शन हैं सब खोल दीजिए, लेकिन लास्ट में जवाब नहीं मिलता है कि ये हुआ होगा ये होगा, मैं तो इसमें और दस चीज़ें और डाल दूंगा, लेकिन सबूत नहीं है और बिना सबूत के बात नहीं करना चाहिए।
सर कोर्ट प्रोसीडिंग कौन कौन देखने जा सकता है? ऋषभ जी का तो सवाल है।
ऋषभ जी का सवाल है कोर्ट प्रोसीडिंग कौन कौन देखने जा सकता है? बिल्कुल एक आम आदमी भी देखने जा सकता है, आ, जाकर कोर्ट में बैठ सकता है, देख सकता है। ज़्यादातर जनरली जो हाई प्रोफाइल केस होता है, बड़ा केस होता है, उसमें भीड़ इतनी होती है कि कई बार कोर्ट को ये कहना पड़ता है कि सिर्फ जो कंसर्न वकील हैं वही होंगे, कई बार तो मीडिया को भी बाहर कर दिया जाता है। तो डिपेंड करता है, आप आम अगर एक केस है, छोटा मोटा केस है जिसमें कोई भीड़ कोई मतलब ताम झाम तमाशा नहीं है, तो कोई भी नागरिक जाकर कोर्ट के अंदर उस बैठ के कार्रवाई को सुन सकता है, देख सकता है।
सर ये कोर्ट का लाइव टेलीकास्ट कब से आना स्टार्ट हो जाएगा? ये मोहम्मद जावेद हुसैन का।
मोहम्मद जावेद हुसैन का सवाल है कोर्ट का लाइव टेलीकास्ट कब से शुरू हो जाएगा? इसमें सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया है और लाइव टेलीकास्ट कोर्ट की कार्रवाई जैसे लोकसभा में होती है वैसे दिखाया जाएगा। लेकिन आ, इसका ये था कि सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर, जैसे अभी राम जन्मभूमि अयोध्या का आज जो मसला था आज कोर्ट में, लेकिन दो मिनट में ही कोर्ट ने कह दिया अब जनवरी में हम इसकी सुनवाई करेंगे और जनवरी में डिसाइड करेंगे कि ये डे टू डे हियरिंग होनी चाहिए कि नहीं। तो मुझे लगता है कि शायद शायद मैं अगर गलत ना हूँ तो ये इसी मैटर से जो राम जन्मभूमि अयोध्या मस्जिद का मसला है उसी से इस कोर्ट प्रोसीडिंग जो है लाइव आपको शायद देखने को मिलेगा।
सर एक शशांक जी का दोबारा सवाल है। सर आपकी स्टोरी स्टोरी टेलिंग का बहुत एडिक्टेड हो चुका हूँ। क्या अब आपकी स्टोरी का वेट करता हूँ? Thank you sir and your team. Sir ये तारिक
Shashank ji thank you very much. आप आप लोगों को वेट कराना मुझे अच्छा नहीं लगता, लेकिन मेरी कोशिश होती है कि आपके साथ यूँ ही कहानी शेयर करता रहूँ, बताता रहूँ, सुनाता रहूँ। और बहुत सारे ऐसे मेरे पास मेल पढ़ता हूँ। आज एक दुबई से भी आया था, मैं नाम भूल रहा हूँ उनका। उनका कहना है कि उनकी इधर वाइफ से झगड़ा हो जाता है, वो जब घर पहुँचते हैं तो वो कहानी सुनना शुरू कर देते हैं। वो कहती हैं ऑफिस से आए और तुम हमसे तो बात नहीं कर रहे हो और तुम वहाँ बैठ के कहानी सुन रहे हो। तो ऐसा भी नहीं है, आप लोग बात भी कीजिए, लेकिन तमाम आप लोगों का प्यार है और इसी वजह से हौसला बढ़ता है और कहानी सुनाने का, बेहतर सुनाने का।
सर एक समीर जी का सवाल है कि सर आपकी बातें सुनकर पूरा माहौल सामने आ जाता है। सर क्या आप रॉ की कुछ मिशन के बारे में बता बता
समीर साहब का सवाल है कि रॉ के बारे में कुछ बताएं। मैं बिल्कुल आपको रॉ की कहानी सुनाऊंगा, आ, उसके लिए भी थोड़ा सा वक्त दे दीजिए और मैं जल्दी सुनाऊंगा आपको केस स्टडी के साथ।
sir B U be updated bro ID का नाम है। सर वो कह रहे हैं कि सर कहीं रोहित सरदाना सर से मुलाकात करवाइए।
बी अपडेटेड रहो, ये कह रहे हैं कि रोहित सरदाना साहब से मुलाकात कराइए। बिल्कुल जल्दी मुलाकात हो जाएगी आपकी। मैं आपका मैसेज जो है, आपका जो आईडी है वो वहाँ तक पहुँचा दूंगा। तो अब वक्त भी हो गया और आ, मुझे इसी PLANECRASH पे तैयारी भी करनी है वारदात की। तो रात ग्यारह बजे आप वारदात देखिएगा। कल आपसे फिर मुलाकात होगी नौ बजे। तब तक आप लोग अपना ख्याल रहिए रखिए, अच्छे रहिए और खुश रहिए। Thank you.